नमस्कार, Today Himachal पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। हिमाचल कैबिनेट निर्णय, तेईस मार्च से मेलों के आयोजन और लंगर लगाने पर रोक, एक सौ नब्बे पदों को भरने की मंजूरी। हिमाचल में दो और कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत, एक सौ सड़सठ नए पॉजिटिव, जाने सक्रिय केसेस की संख्या। रामस्वरूप शर्मा संदिग्ध मौत मामला, सी एम बोले दिल्ली पुलिस की रिपोर्ट के बाद ही लेंगे सी बी आई जांच पर फैसला। कोरोना वायरस, una में मास्क न पहनने पर लगेगा पांच हजार का जुर्माना। विधानसभा प्रश्नकाल, अधिकारियों के जवाबों पर भाजपा विधायकों ने जताई आपत्ति। हिमाचल विधानसभा, एस एम सी और I T शिक्षकों के लिए नीति बनाने का विचार नहीं। सात अप्रैल को पांवटा में किसानों की महापंचायत, राकेश टिकैत हो सकते हैं शामिल। एक लाख विद्यार्थियों को इसी सप्ताह प्रमोट करेगा H P U Shimla. और इसी के साथ आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखकर हमें अपना सपोर्ट भी कीजिए। इसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारा Whatsapp Group ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज इसे ज्वाइन कीजिए। Whatsapp Group ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला डिटेल में। हिमाचल कैबिनेट निर्णय, तेईस मार्च से मेलों के आयोजन और लंगर लगाने पर रोक, एक सौ नब्बे पदों को भरने की मंजूरी। himachal pradesh में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच himachal pradesh कैबिनेट ने शुक्रवार को बैठक में फिर से कई बंदिशें लगाने का फैसला लिया। प्रदेश में तेईस मार्च से मेलों के आयोजनों पर रोक लग जाएगी। अभी जो मेले चल रहे हैं वे तीन दिन में निपटाने होंगे। सांस्कृतिक धार्मिक कार्यक्रमों और सार्वजनिक लंगरों पर भी रोक लगा दी गई है। निजी कार्यक्रमों में दो सौ से ज्यादा लोग शिरकत नहीं करेंगे या इंडोर कार्यक्रमों में क्षमता के पचास प्रतिशत लोग ही आ सकेंगे। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में विधानसभा परिसर में हुई कैबिनेट बैठक में नो मास्क नो सर्विस के आदेश जारी किए गए। मास्क न पहनने वालों पर भी गंभीरता से कार्रवाई करने के लिए कहा गया। इसके अलावा लोगों को जागरूक करने के लिए विशेष अभियान चलाने का भी फैसला लिया गया। बैठक में वन रक्षक के एक सौ नब्बे पद भरने की मंजूरी के अलावा कुछ पुलिस पोस्ट को पुलिस चौकी और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को अपग्रेड करने का फैसला लिया गया। विधायकों को गाड़ियों पर झंडे लगाने के लिए विधानसभा में पेश किए जाने वाले बिल पर कैबिनेट बैठक में सहमति नहीं बनी। कैबिनेट बैठक में स्वास्थ्य सचिव अमिताभ अवस्थी ने करीब एक घंटे तक कोरोना की वास्तविक स्थिति पर प्रस्तुति दी। प्रदेश में अब तक कोरोना के साठ हजार तीन सौ नवासी मामले सामने आ चुके हैं। एक हजार तीन लोगों की महामारी से मौत हो चुकी है। प्रदेश में एक लाख साठ हजार से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई गई है। बताया जा रहा है कि स्वास्थ्य सचिव ने कैबिनेट बैठक में कोरोना पर काबू पाने के लिए बंदिशें लगाने की सिफारिश की। हिमाचल में बढ़ रहे कोरोना के मामले को लेकर शनिवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर सभी जिलों के डी सी, एस पी और सी एम ओ के साथ ऑनलाइन बैठक करेंगे। बताया जा रहा है कि सी एम अधिकारियों को कोरोना को लेकर सख्त कदम उठाने के निर्देश जारी कर सकते हैं।
हिमाचल में दो और कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत, एक सौ सड़सठ नए पॉजिटिव, जाने सक्रिय केसेस की संख्या। himachal pradesh में शुक्रवार को दो और कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत हो गई। इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज shimla में अर्की सत्तावन वर्षीय और bilaspur के तिहत्तर वर्षीय कोरोना संक्रमित बुजुर्ग ने दम तोड़ा। अस्पताल में एक साथ एक ही दिन दो मौतों से हड़कंप मचा हुआ है। वहीं प्रदेश में कोरोना वायरस के एक सौ सड़सठ नए मामले आए। कांगड़ा जिले में बावन, solan अट्ठाईस, una सैंतालीस, shimla दस, bilaspur नौ, sirmaur छह, कुल्लू पांच, mandi छह और hamirpur में चार नए मामले सामने आए। नंगल के B B M B D A V senior secondary school में चार अध्यापकों समेत सात लोग कोरोना संक्रमित पाए गए। कांगड़ा जिले में चार विद्यार्थियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। shimla स्थित स्टेट लाइब्रेरी में कार्यरत एक महिला चपरासी की कोविड टेस्ट रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई। रामस्वरूप शर्मा संदिग्ध मौत मामला, सी एम बोले दिल्ली पुलिस की रिपोर्ट के बाद ही लेंगे सी बी आई जांच पर फैसला। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि सांसद रामस्वरूप शर्मा की संदिग्ध मौत के मामले की जांच दिल्ली पुलिस कर रही है। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आनी बाकी है। इस मामले में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, परिवार सदमे में है। जब तक दिल्ली पुलिस निष्कर्ष पर नहीं पहुंच जाती तब तक सी बी आई जांच के लिए इंतजार करना चाहिए। उन्होंने ये जानकारी नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री की ओर से उठाए गए सांसद की मौत के मामले के जवाब में दी। अग्निहोत्री ने विधानसभा में सांसद की संदिग्ध मौत के मामले में सी बी आई जांच की मांग की। इससे पहले सदन में स्वर्गीय सांसद रामस्वरूप शर्मा को श्रद्धांजलि दी गई। मुख्यमंत्री ने बताया कि वो उनके घर गए थे, उनके बेटे और परिजनों से भी बात की। कोरोना वायरस, una में मास्क न पहनने पर लगेगा पांच हजार का जुर्माना। himachal pradesh के जिला una में अब मास्क न पहनने वालों से पांच हजार रुपए का जुर्माना वसूला जाएगा। जिला प्रशासन ने una में इकतीस मार्च तक बंद कमरों, हॉल, भवन में लंगर, भंडारे और सामूहिक भोज पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया। लंगर भंडारा लगाने और सामूहिक भोज के लिए उपमंडल अधिकारी से अनुमति लेना अनिवार्य होगा। इसमें भोजन पकाने और परोसने वाले सभी व्यक्तियों मास्क और दस्ताने पहनना आवश्यक होगा। कोरोना संक्रमण के मामलों में बढ़ोतरी के बाद उपायुक्त una राघव शर्मा ने ये दिशा निर्देश जारी किए। राघव शर्मा ने कहा कि यदि आयोजन किसी बंद स्थान पर हो रहा है तो उस स्थान की पचास प्रतिशत क्षमता के अनुसार ही प्रतिभागी मौजूद रह सकते हैं। आयोजन में बैठने की व्यवस्था इस प्रकार की जाएगी कि दो व्यक्तियों के बीच छह फीट की दूरी बनी रहे। विधानसभा प्रश्नकाल, अधिकारियों के जवाबों पर भाजपा विधायकों ने जताई आपत्ति। विधानसभा सदन में शुक्रवार को प्रश्नकाल के दौरान अधिकारियों के जवाबों पर भाजपा के दो विधायकों ने आपत्ति जताई। सुंदरनगर में तीन फरवरी को मिली एक योजना की मंजूरी का साठ फीसदी कार्य पूरा बताने और ज्वालामुखी विधानसभा क्षेत्र के सवाल पर भवन निर्माण की जगह डंगों के निर्माण की जानकारी मिलने पर विधायकों ने ऐतराज जताया।
हिमाचल विधानसभा एस एम सी और I T शिक्षकों के लिए नीति बनाने का विचार नहीं। himachal pradesh के सरकारी स्कूल्स में नियुक्ति दो हज़ार पाँच सौ पचपन एस एम सी और एक हज़ार तीन सौ इकतालीस I T शिक्षकों के लिए नीति बनाने का सरकार का भी कोई विचार नहीं है। शुक्रवार को प्रश्नकाल के दौरान शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर ने विधायक विनय कुमार के सवाल पर बताया कि एस एम सी शिक्षकों को नियमित करने का अभी कोई विचार नहीं। कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने नियमित करने के कोई आदेश नहीं दिए। चौदह अगस्त दो हज़ार बीस को हाई कोर्ट ने इन शिक्षकों की सेवाएं समाप्त करने का फैसला दिया था। इसके खिलाफ सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एस एल पी दायर की थी। सात अप्रैल को पांवटा में किसानों की महापंचायत, राकेश टिकैत हो सकते हैं शामिल। himachal pradesh के sirmaur जिले के पांवटा साहिब में सात अप्रैल को किसानों की महापंचायत होगी। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने वीडियो जारी कर महापंचायत में हिमाचल, उत्तराखंड और अन्य राज्यों के किसानों से जुटने का आह्वान किया। उनका ये वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें वो कह रहे हैं कि देश में कृषि कानून से कंपनी राज की शुरुआत हो रही है। हिमाचल की सेब मार्केट पर भी निजी कंपनीज आधिपत्य जमाना चाहती हैं। एक लाख विद्यार्थियों को इसी सप्ताह प्रमोट करेगा H P U Shimla. Himachal Pradesh विश्वविद्यालय के हजारों यू जी विद्यार्थियों का प्रमोट होने का इंतजार इसी सप्ताह समाप्त हो जाएगा। प्रमोट करने का कार्य लगभग पूरा है। जल्द विश्वविद्यालय यू जी प्रथम और द्वितीय वर्ष के करीब एक लाख विद्यार्थियों को प्रमोट कर उनका रिजल्ट website पर अपलोड करेगा। इसके बाद छात्र लॉगिन I D से रिजल्ट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। यू जी परीक्षाओं से पहले विश्वविद्यालय विद्यार्थियों को प्रमोट कर देगा। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जे एस नेगी माना कि कोविड नाइन्टीन के कारण बीते वर्ष बने हालात के कारण यू जी प्रथम और द्वितीय वर्ष की परीक्षाएं न होने के कारण स्नातक डिग्री कोर्स के प्रथम और द्वितीय वर्ष के छात्र छात्राओं को प्रमोट करने का फैसला लिया था। छात्रों के कॉलेजों से भेजे गए इंटरनल असेसमेंट और परिणाम संबंधित रिकॉर्ड के आधार पर छात्रों को प्रमोशन का कार्य पूरा कर दिया गया है। तो ये थी आपके राज्य हिमाचल से जुड़ी हुई आज की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने राज्य हिमाचल से जुड़ी हुई ऐसी ही ताज़ा खबरें देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए Whatsapp Group को ज़रूर ज्वाइन कर लें।